हे गाइस नमस्कार, मैं आपका दोस्त अमित। स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर एक बार फिर से आपके प्यार और आपके रिस्पेक्ट के लिए मेरे स्टूडेंट्स तहे दिल से शुक्रिया। गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि जो बच्चे अपना बैचलर ऑफ एजुकेशन कर चुके हैं या फिर इस साल उनका, अगले साल उनका बैचलर ऑफ एजुकेशन क्लियर हो जाएगा, तो उन बच्चों के लिए ये वाला वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि B.Ed कोर्स का मतलब, बैचलर ऑफ एजुकेशन का मतलब ये होता है कि आप B.Ed करने के बाद कहीं ना कहीं क्या है, जॉब करो और अपना जो कैरियर है वो Teaching में आप लोगों को क्या है, सेट करना है। इसी के बेस पे क्या बच्चे B.Ed करते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा उस पर हम लोग बात करेंगे कि B.Ed करने के बाद या ड्यूरिंग द B.Ed आप अपनी Teaching को कैसे जो है कमेंसमेंट कर सकते हैं, कैसे उसको स्टार्ट कर सकते हैं, और B.Ed के बाद या B.Ed के साथ-साथ आपको Teaching क्यों करना जरूरी है और आपकी इन फ्यूचर के लिए Teaching कितना इंपॉर्टेंट फैक्टर है, उस पर हम लोग क्या है थोड़ा सा प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। तो गाइस कम से कम 5 से 7 पॉइंट मैं कुछ ऐसे आप लोगों को बताऊंगा जो हर स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो बच्चे B.Ed के बाद जॉब नहीं करते या जो बच्चे B.Ed कर रहे हैं उन दोनों के लिए ये वाला वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं कुछ ऐसे फैक्टर बताऊंगा कि जो बच्चे B.Ed कर चुके हैं या कर रहे हैं उनके लिए जो है Teaching करना क्यों जरूरी है और क्यों उन लोगों को Teaching करना चाहिए, ताकि इन फ्यूचर उनकी जो कैपेसिटी है वो एक अच्छे रूप से क्या इंक्रीज हो जाए। तो पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने डिस्कस किया है कि to increase the confidence of जो, Teaching जो कॉन्फिडेंस है वो आपका इंक्रीज होता है। देखिए गाइस, बहुत सारे बच्चे जो है ग्रेजुएशन या मास्टर्स करने के बाद क्या है B.Ed करते हैं। जनरली बच्चे ग्रेजुएशन के बाद B.Ed करते हैं, कुछ बच्चे मास्टर्स के बाद B.Ed करते हैं, यानी कि ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट के बाद जो बच्चे B.Ed करते हैं तो B.Ed करने के बाद वो बच्चे एकदम खाली बैठ जाते हैं और कुछ और जॉब अपनी ट्राई करना स्टार्ट कर देते हैं। अगर आप B.Ed के जस्ट बाद या ड्यूरिंग द B.Ed आप अगर अपनी Teaching प्रैक्टिस को कंटिन्यू करते हो तो जो Teaching का जो एक कॉन्फिडेंस है आपका बच्चों को पढ़ाने का, वो सबसे इंपॉर्टेंट है और वो आपको आगे इन फ्यूचर आपके लिए बहुत ज़रूर रहेगा और उसी के बेस पे क्या है आपको नॉलेज होगी और वही कॉन्फिडेंस क्या है, चाहे आप प्राइवेट स्कूल में जाइए चाहे आप गवर्नमेंट स्कूल में आप टीचर बनिए, तो वो जो कॉन्फिडेंस आपके पास आएगा ना, जो आपको ड्यूरिंग द B.Ed या आफ्टर B.Ed आपने पढ़ाया कहीं ना कहीं, तो वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो इसलिए आपका कॉन्फिडेंस कम ना हो, तो इसीलिए आपको पढ़ाना बहुत जरूरी है और हाई कॉन्फिडेंस Teaching के अंदर होना बहुत जरूरी है। अगला है सब्जेक्ट की जो टॉपिक जो आपकी नॉलेज है वो क्या है, इंक्रीज होती है। तो गाइस देखिए, आप मान के चलिए B.Ed के बाद आपने B.Ed में कोई भी सब्जेक्ट जैसे लिया है, इंग्लिश लिया है, हिंदी लिया है, संस्कृत लिया है, मैथ्स के टीचर है, साइंस के टीचर है, किसी के भी टीचर है, तो B.Ed के ड्यूरिंग या B.Ed के बाद अगर आप किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट स्कूल में या किसी इंस्टीट्यूशन में नहीं पढ़ाते तो आपका जो सब्जेक्ट का जो दायरा है ना वो बहुत सीमित हो जाएगा और आप बच्चों को इन फ्यूचर नहीं पढ़ा पाओगे। तो जो आपकी टॉपिक, जो टॉपिक जिसके आप टीचर बनना चाहते हो, जो सब्जेक्ट है, उसकी जो नॉलेज है, उस जो उसका जो कंटेंट है वो आपको क्या है बिल्कुल याद होगा और उसको आने वाले टाइम में आप और अच्छा प्रिपेयर कर सकते हो और एक कॉन्फिडेंस के साथ आप क्लासरूम में जाएंगे और वहां पर आप बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा सकते हो, जिसके कारण क्या है आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी में क्या है चेंजेस होगा, जो आपके लिए इन फ्यूचर टीचर के लिए बहुत जरूरी है। तो दो पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है आपका जो क्लासरूम जो मैनेजमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। देखिए सब मान के चलिए कि जैसे आपने Teaching स्टार्ट कर दिया तो एक टॉपिक होता है आपका क्लासरूम मैनेजमेंट, क्योंकि बहुत सारे जो नए टीचर होते हैं, जैसे सपोज करो किसी बच्चे की गवर्नमेंट डीएसएसबी में, केंद्रीय विद्यालय में, किसी भी स्टेट में उसकी Teaching की job लग गई, ठीक है, तो वहां पर सीधा आपका इंटरव्यू वगैरह सारी चीज होगी, आप सेलेक्ट हो गए हो, तो वहां पर सिर्फ आपको बोला जाएगा भाई आप बच्चों को पढ़ाइए। आप इन फ्यूचर आपने कभी बच्चों को पढ़ाया नहीं है तो वहां पर जाके जो क्लासरूम मैनेजमेंट है ना वो आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्यों मुश्किल होगा? क्योंकि बच्चों की अटेंडेंस भी आपको लेनी है, बच्चों को कैसे चुप कराना है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चों को साइमल्टेनियसली कैसे पढ़ाना है और बच्चों के साथ कैसे कॉन्वर्सेशन करना है, ये सब चीज़ क्या है एक क्लासरूम का पार्ट है। क्योंकि आपने B.Ed में क्लासरूम मैनेजमेंट एक अलग से टॉपिक है वो पढ़ा होगा, तो जो क्लासरूम मैनेजमेंट है वो भी आपको आना चाहिए। अगर आप Teaching टाइम टू टाइम करते रहेंगे तो वो जो क्लासरूम मैनेजमेंट का जो एक क्राइटेरिया है और जो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी वो आपकी इंक्रीज होगी और उससे बेसिस पे क्या है आप पूरी क्लास को अच्छे तरीके से मैनेज कर पाओगे और उससे आप एक अच्छे टीचर भी बन सकते हो और टॉपिक में तो नॉलेज डेफिनेटली आपको होगी। तो ये आपका तीसरा पॉइंट था। अगला है आपका प्लानिंग एंड स्टूडेंट असेसमेंट। जो मान के चलो कि बच्चों को इन फ्यूचर आपको क्या पढ़ाना, उसकी जो प्लानिंग है, बच्चों को असेसमेंट कैसे करना। मान के चलो कि किसी क्लास के आप इंचार्ज बन गए, ठीक है, वहां पर बहुत सारे बच्चे एवरेज हैं, बिलो एवरेज हैं, बहुत सारे बच्चे आउटस्टैंडिंग भी हैं, उन सब बच्चों को एक साथ मैनेज आप करेंगे तो जो उसका असेसमेंट है, जो इवैल्यूएशन है उसका, जो असेसमेंट है वो भी तो आपको करना आना चाहिए ना, क्योंकि B.Ed सेकंड ईयर के अंदर असेसमेंट फॉर लर्निंग तो आपका एक टॉपिक भी, एक सब्जेक्ट भी है, तो उसको बच्चे थ्योरेटिकल पढ़ते हैं, बट क्लासरूम में जब आप जाते हो तो जो एक क्लासरूम मैनेजमेंट है आपका असेसमेंट फॉर स्टूडेंट के लिए है, वो भी आपको जानना बहुत जरूरी कि बच्चों का ओवरऑल जो असेसमेंट है वो आपको कैसे करना है और उसमें कैसे आपको आगे बढ़ना है। तो ये जो बच्चे Teaching करेंगे B.Ed के बाद वो इन चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से सीख सकते हैं। तो इसीलिए ये वाला भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि B.Ed के बाद या ड्यूरिंग द B.Ed बच्चों को Teaching क्यों हर हाल में करनी चाहिए। अगला है टीचर कैरियर अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिलेंगे आपको। जैसे मान के चलो कि आपने आज किसी स्कूल में एक साल पढ़ाया, छः महीने पढ़ाया, एक साल पढ़ाया, तो आगे चल के जो टीचर कैरियर की जो अपॉर्चुनिटी, क्योंकि देखिए आप अगर प्राइवेट स्कूल में अगर आप जा रहे हैं तो जितने मैक्सिमम स्कूल का आपका एक्सपीरियंस है तो वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आप सीखते हैं। अगर बहुत सारी चीज़ें अगर वहाँ पर आप सीखते हैं तो जो आपका कैरियर जो अपॉर्चुनिटी है ना वो एकदम बूम पे जाएगा, क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस होगा, B.Ed की डिग्री होगी, मास्टर्स की डिग्री होगी और ओवरऑल उस सब्जेक्ट के अंदर मास्टरी आपकी होगी। तो ओवरऑल इस फ्यूचर जो आपका एक अपॉर्चुनिटी है Teaching का वो इंक्रीज होगा और हर स्कूल में आप हायर हो जाएँगे और वहाँ पर चल के आप एक अच्छी जॉब कर सकते हो। तो ये वाला भी जो कॉन्सेप्ट है या चीज़ है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है आपकी जो सैलरी है वो हाइक होगी। देखिए गाइस, अगर बाई चांस आप लोगों की गवर्नमेंट जॉब नहीं लगती, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब में तो आपकी एक फिक्स सैलरी होती है किसी भी टीजीटी की, पीजीटी की या पीआरटी, जो भी आप टीचर बनते हो। पर प्राइवेट स्कूल अगर आपने चूज़ किया है, अगर आपको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिल रही उसके लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, अगर in during in between during जो अगर आप प्राइवेट जॉब पकड़ते हो और एक दो साल का अगर एक्सपीरियंस हो जाता है और उसके बाद सारी टैक्टिस अगर Teaching की अगर आपको आती है, तो यकीन मानिए अगले स्कूल में आप जहाँ भी जाओगे ना, वहाँ पर जो आपको सैलरी मिलेगी वो डेफिनेटली इंक्रीज होगी और एक हाई सैलरी पर आप लोग जाओगे। मेरे पास बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट भी हैं, मेरे पर्सनल स्टूडेंट हैं जो मुझे जानते हैं, आज के टाइम में वो बहुत इंटरनेशनल एक अच्छे अच्छे स्कूल में दिल्ली एनसीआर में कम से कम seventy to eighty thousand per month जो बच्चे कमा रहे हैं, उनको चार से पाँच साल के एक्सपीरियंस है और वन लाख रुपीज़ के आसपास भी अच्छे स्कूल में बच्चे सैलरी जो है ले रहे हैं। तो इसीलिए आपकी जो सैलरी का जो ग्राफ है वो भी डेफिनेटली क्या आपका बढ़ेगा। उसके बाद है कि आप जो है जो Teaching जो एप्टीट्यूड्स हैं आपके, जो Teaching स्किल है आपकी, उससे क्या है आप एकदम फेमिलियर हो जाओगे। मतलब मान के चलो कि आपने किसी भी क्लास को पढ़ा है, मान के चलो मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड को पढ़ा है, ठीक है, तो नाइन्थ स्टैंडर्ड का जो भी सिलेबस है, जो भी करिकुलम है, उससे आप फेमिलियर हो जाओगे, उसके टॉपिक से, उसके करिकुलम से, उसके सब्जेक्ट के, और उसमें आपकी धीरे धीरे मास्टरी आ जाएगी। यानी कि इन फ्यूचर अगर किसी स्कूल में आप जाओगे ना, तो आप जो भी डेमो दोगे ना, तो वो डेमो जो है आपका डेफिनेटली बहुत एकदम अच्छा रहने वाला है, क्योंकि आपको एक या दो साल पढ़ाते पढ़ाते होगे और डेमो के अंदर क्या होता है, किसी भी टॉपिक का आपको क्या डेमो देना होता है। अगर किसी भी टॉपिक का अगर आपने डेमो अच्छे तरीके से दिया तो डेफिनेटली बच्चे सेटिस्फाई होंगे और उसके बाद उस स्कूल में आपको रख लिया जाएगा। तो गाइज मैंने कुछ छोटी सी एक वीडियो के माध्यम से कुछ आपको इंपॉर्टेंट ट्रिक्स बताई है कि B.Ed के बाद किसी भी बच्चों को खाली नहीं बैठना है। अगर B.Ed आपने कर लिया है तो उसके जस्ट बाद या ड्यूरिंग the B.Ed आपको कोई छोटी मोटी जॉब जरूर करनी है, और साथ में जो बच्चे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, क्योंकि आप अगर प्राइवेट स्कूल के अंदर जॉब करते हो ना, तो वहाँ पर सीखने के लिए बहुत कुछ है जो आगे अगर आप गवर्नमेंट जॉब भी लग जाते हो तो वहाँ भी वो स्किल जो है वो क्राइटेरिया आपका काम आएगा। तो इसीलिए ये वीडियो बनाने का मकसद था कि B.Ed के बाद बच्चों को B.Ed के बाद Teaching करना क्यों ज़रूरी है और कौन-कौन से पॉइंट्स उनके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। तो उम्मीद करूँगा ये छोटा सा वीडियो है आपके लिए बहुत फ्रूटफुल रहा होगा, और इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ मैं यही चीज़ आपको बताना चाहता हूं कि आप अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना करें, क्योंकि जितना भी टाइम आपके लिए गाइज अभी अवेलेबल है, क्योंकि B.Ed के साथ साथ जो बच्चे करते हैं उनका जो टाइम टेबल है वो बहुत क्रूशियल है, उस टाइम को बिल्कुल भी वेस्ट ना करें। एनी how आपको Teaching के गट्स आने चाहिए, Teaching की प्रैक्टिस होनी चाहिए, एप्टीट्यूड को आपको समझने आना चाहिए, तो हर जगह गाइज आप सक्सेसफुल हो सकते हो। अगर खाली हाथ धर के अगर B.Ed करके आप लोग बैठ जाओगे तो जो भी अमाउंट आपने लगाया है, जो भी पैसा आपने स्पेंड किया अपनी स्टडी में, वो आपका एकदम यूजलेस हो जाएगा और आगे इन फ्यूचर आपको ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो उम्मीद करूंगा इस छोटी सी वीडियो से बहुत कुछ समझ में अगर आया होगा आपको। तो वीडियो गाइस आपको कैसा लगा है, आप अपनी राय कमेंट या एसएमएस या हमारे व्हाट्सएप के थ्रू भी आप भेज सकते हैं। और वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में आपको कुछ और टॉपिक मिलेगा। तो till then bye and take care guys, मुस्कुराते रहना। Thank you so much.